Friend welcome to back our YouTube channel. L N T के तरफ से जॉब का रिक्वायरमेंट लेके आ गई हूँ। यस, बल्क में तुमको हायरिंग देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा ही वैकेंसी से निकल के आ रहा है। सो ऑलमोस्ट 2100 प्लस यहाँ पे वैकेंसीज तुमको बेसिकली देखने को मिलेगा। अलग अलग पोजीशंस वाइज यहाँ पे वैकेंसीज है। फ्रेशर्स के लिए कैसा बेसिकली अप्लाई करना पड़ेगा, एक्सपीरियंस होल्डर के लिए कैसे अप्लाई करना पड़ेगा, सारे डिटेल्स इन दिस वीडियो में डिस्कस करने वाले। ब्रांच के बारे में देखेंगे तब तुम्हारा बहुत सारी ब्रांच एलिजिबल है, जैसे civil, mechanical, electrical, electronics, telecommunications, instrumentations, ऐसा करके बहुत सारे ब्रांच एलिजिबल है। सो उसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। सो थोड़ा सा डिटेल्स में बताएंगे और उसके पहले मैं बता देती हूँ यहाँ पे सैलरी रेंज मिनिमम 3.5 LPA से लेके मैक्सिमम अप टू 20 LPA तक तुम्हारा सैलरी रेंज आ सकता है। डिपेंड अपॉन योर परफॉर्मेंस, जैसा परफॉर्मेंस होगा उसके ऊपर डिपेंड करके कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, बट अप्रोक्सीमेटली इतना सैलरी रेंज आ सकता है। इंडिया के अंदर एनी स्टेट अप्लाई कर सकते हैं, so all India can eligible, so दिक्कत वाली बात नहीं है। सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में देखेंगे तब तुम्हारा Direct Interview के मार्फत तुम्हारा सिलेक्शन होगा। इंटरव्यू में जैसा परफॉर्मेंस होगा उसके ऊपर डिपेंड करके तुम्हारा सिलेक्शन होने वाले। ओके, सो थोड़ा सा डिटेल्स में इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, बट उसके पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, जिन लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हो तो जाके लाइक करवा देना, क्योंकि इतना ज़्यादा वैकेंसीज तुम लोगों के लिए शेयर करती हूँ, इसीलिए मैं बोल रही हूँ थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है, जितना ज़्यादा लाइक मिलेगा, सब्सक्राइबर मिलेगा, मेरे को उतना ज़्यादा मोटिव मिलेगा, तब तुम लोगों के लिए इससे भी बेटर जॉब का रिक्वायरमेंट तुम लोगों के लिए शेयर करूँगी। ओके, और एक चीज़ बात है, जिन लोग अभी तक मेरा टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन नहीं हुई हो तो जाके टेलीग्राम चैनल में भी ज्वाइन हो जाओ, क्योंकि मैं कभी-कभी अर्जेंट रिक्वायरमेंट आता है तो डायरेक्ट टेलीग्राम चैनल में पब्लिश कर देती हूँ, क्योंकि यूट्यूब में हमेशा पॉसिबल नहीं होता है तो डायरेक्ट टेलीग्राम चैनल में पब्लिश कर देती हूँ। ओके, सो थोड़ा सा डिटेल्स में इन दिस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। चलो let's start. करने से पहले एक चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ, this is my YouTube channel Job go for you. जिन लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, यहाँ पे जो रेड कलर का दिखाई देगा यहाँ पे जाके क्लिक कर देना। इसमें क्या होगा, तुम्हारा सब्सक्राइब हो जाएगा। आफ्टर that यहाँ पे जो बेल आइकॉन है यहाँ पे जाके क्लिक करके उसके बाद तुम्हारा जो ऑल है यहाँ पे जाके क्लिक कर देना। इसमें क्या होगा, तुम्हारे सारे नोटिफिकेशन तुमको दिखाई देगा, जितने सारे मैं वीडियो अपलोड करेंगे सारे नोटिफिकेशन तुमको दिखाई देगा। ओके फ्रेंड, पहला जो वैकेंसी से निकल के आ रहा है L and T technology services के तरफ से जॉब का रिक्वायरमेंट आ रहा है, और यहाँ पे basically senior engineer automotive durability के लिए बेसिकली वैकेंसीज है। वर्क लोकेशंस के बारे में देखेंगे बेंगलुरु। एक्सपीरियंस के बारे में देखेंगे minimum 3 maximum up to 6 years. Okay, next जो पॉइंट है क्वालिफिकेशंस के बारे में देखेंगे तब तुम्हारा B E, B tech, M E, M tech वाले अप्लाई कर सकते हैं, उसमें प्रॉब्लम नहीं है, बट तुम्हारे पास थोड़ा सा एक्सपीरियंस होना चाहिए बेसिकली। और यहाँ पे बेसिकली जॉब डिस्क्रिप्शंस के बारे में भी यहाँ पे मेंशन है, जैसा यहाँ पे देख सकते हो F E modelling, structure and plastic component में बेसिकली एक्सपीरियंस होना चाहिए और नॉलेज होना चाहिए। यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में वन बाई वन यहाँ पे मेंशन है। सो यहाँ पे अप्लाई करने के लिए डायरेक्ट क्या करना पड़ेगा, सो यहाँ पे देख सकते हो। सो इंटरेस्टेड कैंडिडेट को दिस मेल आईडी में बेसिकली सीवी भेजना पड़ेगा और अपडेटेड जो रेज्यूम है भेजना पड़ेगा। सीवी के साथ cover letter भी दे देना, cover letter का सैंपल मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, सो पहला बात है यहाँ पे basically freshers sorry experience holder के लिए बेसिकली जो अपॉर्चुनिटीज है तो इसमें क्या बेसिकली तुमको अप्लाई करना पड़ेगा। बट मैं बता देती हूँ फ्रेशर्स के लिए बेसिकली क्या ट्रिक्स फॉलो करना पड़ेगा। सो फ्रेशर्स के लिए क्या करना पड़ेगा, बेसिकली यहाँ पे देख सकते हो दिस मेल आईडी में तुमको बेसिकली योर सीवी जो है तुमको भेजना पड़ेगा। बट यहाँ पे तुम तो थोड़ा सा यहाँ पे जो जॉब जो है यहाँ पे देख सकते हो रोल जो है तुम्हारा बेसिकली सीनियर इंजीनियर लेवल का है। सो बट फ्रेशर्स है, इसीलिए तुमको क्या करना पड़ेगा, सब्जेक्ट लाइन में सपोज तुम्हारा engineering degree कंप्लीट किए हो तो अप्लाई फॉर जीटी करके मेंशन करना पड़ेगा सब्जेक्ट लाइन में, और डिप्लोमा होल्डर के लिए अप्लाई फॉर डीटी ऐसा करके मेंशन करना पड़ेगा। दिस मेल आईडी में तुमको बेसिकली सीवी भेजना पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट जो अपॉर्चुनिटीज आ रहा है basically L and T infra engineering के लिए दिस अपॉर्चुनिटीज आ रहा है। सो यहाँ पे अलग अलग पोजीशंस वाइज यहाँ पे वैकेंसीज निकल के आ रहा है। सो जैसे यहाँ पे देख सकते हो पहला जो पोजीशन है ब्रिज डिजाइन इंजीनियर, नेक्स्ट जो है तुम्हारा highway design engineer, then rail track design engineer के लिए भी अपॉर्चुनिटीज़ है, देन तुम्हारा detail design and planning engineer के लिए अपॉर्चुनिटीज़ है, मॉडलर ट्रांसपोर्ट प्लानर के लिए भी अपॉर्चुनिटीज़ है, एनवायरमेंटल इंजीनियर के लिए भी अपॉर्चुनिटीज़ है, क्वांटिटी सर्वेयर से भी यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ आ रहा है, geotechnical engineer, quantity surveyor, okay, और यहाँ पे बेसिकली बीम मैनेजर के लिए भी अपॉर्चुनिटीज़ है। ऐसा करके बहुत सारी पोजीशंस के लिए अपॉर्चुनिटीज़ है। सो यहाँ पे क्वालिफिकेशन जैसा देख सकते हो diploma engineer, diploma civil engineering branch apply कर सकते हैं। इसमें जैसा बोल रहा है BE civil engineering branch, civil engineering branch, then geotechnical engineer भी अप्लाई कर सकते हैं। एमटेक वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। एमटेक का जो स्पेशलाइजेशन जैसा बोल रहे हैं geotechnical engineer, then transportation engineer, environmental engineer ऐसा करके, और एमटेक स्ट्रक्चरल भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जैसा यहाँ पे स्क्रीन में देख सकते हो M M tech transport engineer के लिए भी अपॉर्चुनिटीज़ है। ऐसा करके बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आ रहा है। सो इसमें अप्लाई करने के लिए डायरेक्ट क्या करना पड़ेगा, सो यहाँ पे देख सकते हो दिस मेल आईडी में बेसिकली तुमको सीवी भेजना पड़ेगा, your updated जो रेज्यूम और सीवी जो भी है तुमको बेसिकली भेजना पड़ेगा। सीवी के साथ cover letter भी दे देना, cover letter का सैंपल मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और सीवी भेजने के टाइम में और मेल करने के टाइम में हमेशा सब्जेक्ट लाइन प्रॉपर करके मेंशन करना पड़ेगा।
Apply for bridge design engineer और apply for highway design engineer, जो भी है तुमको बेसिकली मेंशन करना पड़ेगा। ओके फ्रेंड, बेसिकली फ्रेशर्स के लिए क्या करना पड़ेगा मैं थोड़ा सा बता देना चाहती हूँ। बेसिकली यहाँ पे देख सकते हो टू करके जो दिखाई दे रहा है, इसमें जाके तुम्हारा जो मेल आईडी है बेसिकली जो मेल आईडी मैं पहले मतलब बता चुकी हूँ, जो एक्सपीरियंस होल्डर के लिए जो मेल आईडी था उसी मेल आईडी तुमको बेसिकली टू में तुमको कॉपी करके पेस्ट करना पड़ेगा। मैं थोड़ा सा दिखा देती हूँ। ओके, पहला बात जो है L N T infra engineering के तरफ से जो वैकेंसीज था उसमें बेसिकली जो मेल आईडी है this mail ID. Okay, so जिन लोग in L N T infra engineering में काम करना चाहते हो उन लोगों के लिए basically this mail ID basically copy करके तुमको बेसिकली तुम्हारा जो मेल आईडी मेल आईडी से जिसमें तुम भेज रहे हो उसमें तुमको पेस्ट करना पड़ेगा। मैं थोड़ा सा दिखा देती हूँ। ओके, तो फ्रेंड जैसा यहाँ पे स्क्रीन में देख सकते हो, सो टू करके जो दिखाई दे रहा है इसमें तुमको बेसिकली पेस्ट करना पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट जो पॉइंट है basically L N T technology services का जो बेसिकली मेल आईडी है, जैसा यहाँ पे स्क्रीन में देख सकते हो, दिस मेल आईडी तुमको कॉपी करना है। जिन लोग बेसिकली तुम्हारा engineering degree होल्डर है और बेसिकली तुम्हारा स्पेशलाइजेशंस देखेंगे तब तुम्हारा बेसिकली बी ई बी टेक और diploma भी अप्लाई कर सकते हो, उसमें प्रॉब्लम नहीं है, एनी ब्रांच अप्लाई कर सकते हैं। But L N T technology services में जिन लोग जाना चाहते हो तो पहला बात है जिन लोग, पहले मैं बता चुकी हूँ एल एन टी का दो वैकेंसीज निकल के आ रहा था। सो पहला बात है एल एन टी इंफ्रा के तरफ से वैकेंसीज था और सेकंड जो है तुम्हारा एल एन टी टेक्नोलॉजी है। सो जिसको जो पसंद है जो भी है, सो इसमें तुम्हारा जो मेल आईडी है इसको ही बस कॉपी करना पड़ेगा, उसके बाद तुमको पेस्ट करना पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट जो पॉइंट है टू में जाके तुमको बेसिकली पेस्ट करना पड़ेगा, उसके बाद सब्जेक्ट लाइन प्रॉपर करके मेंशन करना पड़ेगा। जैसा सपोज में diploma है, सो diploma के लिए क्या करना पड़ेगा, अप्लाई फॉर डी टी करके मेंशन करना पड़ेगा। अप्लाई फॉर डी टी करके that's mean diploma engineer train करके मेंशन करना पड़ेगा। ब्रैकेट में और सब्जेक्ट लाइन प्रॉपर करके मेंशन करना पड़ेगा। ओके, और एक चीज़ बात है इसमें और भी ऐड कर सकते हो, अप्लाई फॉर डी टी freshers भी ऐसा करके भी मेंशन कर सकते हो और ब्रैकेट में योर ब्रांच और योर ट्रेड यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। उसके बाद जिन लोग ग्रेजुएशंस कंप्लीट किए that's mean engineering degree holder है, उन लोगों के लिए अप्लाई फॉर जी टी करके मेंशन करना पड़ेगा। सब्जेक्ट लाइन में क्या मेंशन करना पड़ेगा, अप्लाई फॉर जी टी ऐसा करके तुमको बेसिकली मेंशन करना पड़ेगा। उसके बाद योर ब्रांच और ट्रेड जो भी है यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो कॉम्पोज ईमेल करके दिखाई दे रहा है, इसमें तुमको बेसिकली टाइप करना पड़ेगा। क्या टाइप करना पड़ेगा फ्रेंड, जैसा यहाँ पे स्क्रीन में देख सकते हो, डियर सर और मैम जो भी है, सर और मैम पता नहीं है मेरे को, सर भी हो सकते हैं मैम भी हो सकते हैं, इसीलिए सो डियर सर और मैम, उसके बाद ऐसा करके मेंशन करना है, या I attach my latest resume for your reference, please check and reply me. Okay, thank you so much, best regard, then your name and your mobile number यहाँ पे डालना पड़ेगा।
देखो ज़्यादा लिखेंगे तब प्रॉब्लम क्या हो सकता है, देखो इरिटेशंस बढ़ जाता है, इसीलिए मैं बोल रही हूँ, क्योंकि तुम जब अटैच फाइल में जाके क्लिक करके जब तुम cover letter दोगी उसमें तो तुम्हारा सारा जिस्ट रहेगा, उसके बाद सीवी भेजोगी, ठीक है। cover letter में क्या रहता है, बेसिकली जिस्ट रहता है, CV का जो जिस्ट पोर्शन जो है उसमें तुम्हारा बेसिकली cover letter में रहता है। ओके, सो cover letter देखने के बाद तो समझ में आ चुके हैं उन लोगों के लिए बेसिकली, और CV तो रह गई। और उसके बाद यहाँ पे ज़्यादा तुम लिखोगी जैसा मेरा पास आउट ईयर जो भी है, ऐसा करके ज़्यादा मेंशन करने से बेटर है, ऐसा स्मॉल डिस्क्रिप्शन देने से ही अच्छा है। उसके बाद योर चॉइस जो भी है तुम डाल सकते हो, उसमें प्रॉब्लम नहीं है, बट मेरा ओपिनियन ऐसा ही है क्योंकि शॉर्ट लिस्ट होने का चांसेस ज़्यादा रहेगा, इसलिए मैं बोल रही हूँ। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे ऐड फाइल में जाके your cover letter, okay, then your CV यहाँ पे अटैच करके यहाँ पे सेंट बॉटम में तुमको, जैसा यहाँ पे स्क्रीन में देख सकते हो, सेंट बॉटम में तुमको बेसिकली सेंड करना पड़ेगा। ऐसे ही प्रोसीजर है, वेरी सिंपल। सो फ्रेशर्स भी अप्लाई कर सकते हो, एक्सपीरियंस होल्डर भी अप्लाई कर सकते हो, उसमें प्रॉब्लम नहीं है। और एक्सपीरियंस होल्डर के लिए cover letter थोड़ा सा तुमको मेंशन करना पड़ेगा कितने साल एक्सपीरियंस है और कौन सा कंपनी में तुम्हारा एक्सपीरियंस है, बेसिकली मेंशन करना पड़ेगा, क्या सैलरी तुमको मिला है, क्या सीटीसी प्रोवाइड किया कंपनी के बारे में थोड़ा सा मेंशन करना पड़ेगा। और फ्रेशर्स के लिए तो मेरा सैम्पल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सो जाके चेक करके क्लिक करके अपने हिसाब से सैम्पल डाउनलोड करके डाल सकते हो। ओके, सो वीडियो पसंद लगा तो पर्सनल लाइक करवा देना और ऐसा नया नया जॉब का अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और एक चीज़ बात है, मेरा नया टेलीग्राम चैनल बेसिकली क्रिएट की हूँ तुम लोगों के लिए, क्योंकि कभी-कभी अर्जेंट रिक्वायरमेंट होता है तो मैं डायरेक्ट टेलीग्राम में पब्लिश कर देती हूँ, क्योंकि यूट्यूब में पॉसिबल नहीं होता है सो हमेशा पब्लिश करना। सो इसीलिए मैं डायरेक्ट क्या करती हूँ, टेलीग्राम चैनल में पब्लिश कर देती हूँ। जिन लोग अभी तक टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन नहीं हुई हो तो जाके टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाओ। ओके, सो फिर से आएंगे एक नया जॉब अपॉर्चुनिटी लेके। So bye, take care, all the best.